सो हेलो एंड वेलकम. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं CLASS-9TH-SOCIAL SCIENCE का चैप्टर नंबर फर्स्ट का पार्ट थ्री। ठीक है, दो पार्ट अपलोड हो चुके हैं, ये इसका जो है थर्ड पार्ट है। तो आई होप आपने पहले के दोनों पार्ट जो है देख लिए होंगे। अब ये आपका तीसरा पार्ट है। अगर आप डायरेक्ट इस पार्ट को देख रहे हो तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आप पार्ट वन और पार्ट टू को पूरा देखिए और धीरे-धीरे आपके पूरे सोशल साइंस, और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि साइंस और मैथ्स के वीडियो भी पैरेलली जो है आपके लिए अवेलेबल करा, अ, कराते रहूँ। बस आप मेरे से जो है जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत जो है मिल जाए। और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। जैसे टेंथ का पूरा सिलेबस आप देख सकते हो प्लेलिस्ट में, मैथ्स का, साइंस का और सोशल साइंस का जो है पूरा का पूरा सारे चैप्टर्स जो है अपलोडेड हैं उसमें। और उसको पढ़कर अभी के एग्जाम में, टेंथ के एग्जाम में बहुत सारे लोगों ने जो है अच्छे अच्छे नंबर्स जो है लेकर आए हैं। आप कमेंट बॉक्स में भी जाकर जो है देख सकते हो। ठीक है, तो देखो आज का टॉपिक क्या है हमारा, सिंबल। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, cartography के बारे में पढ़ रहे हैं। cartography मतलब हम लोग बेसिकली मैप्स के बारे में जो है पढ़ रहे हैं। तो क-, हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि मैप में जो है चाहे शॉर्ट डिस्टेंस हो चाहे लॉन्ग डिस्टेंस हो, उसको हम लोग कैसे मैप में रिप्रेजेंट करते हैं और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्केल बोलते हैं। आज हम लोग देखेंगे सिंबल्स, क्योंकि देखो अगर मान लो आपको अपने गांव को एक मैप में रिप्रेजेंट करना है तो आपके गांव में बहुत सारे घर होंगे, ठीक है, तालाब होगा, खेत होंगे, मंदिर होंगे या स्कूल होंगे, हॉस्पिटल्स होंगे, पंचायत भवन होगा। तो इतनी बड़ी-बड़ी बिल्डिंगों को आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे मैप में? ठीक है, हर, हर चीज को तो मैप में रिप्रेजेंट कर पाना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, कि कितना भी आप स्केल यूज कर लो, जैसे किसी का तीन मंजिला घर है तो तीन मंजिला घर को अगर आप एक मंजिला को एक सेंटीमीटर भी बनाओगे तो तीन सेंटीमीटर एक घर का बनेगा। ऐसे बहुत सारे घर हैं या ऐसे बहुत सारे टेम्पल्स और हॉस्पिटल्स हैं। तो स्केल जो है वहां पर क्या हो जाता है, थोड़ा सूटेबल जो है नहीं रहता है। क्यों? क्योंकि स्केल में हम एक पर्टिकुलर लिमिट तक ही क्या कर सकते हैं, किसी चीज को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए हमने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या निकाला कि कोई बिल्डिंग है, कोई हॉस्पिटल है, कोई चर्च है, स्कूल है, उसको हम लोग कुछ सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे और कुछ स्टैंडर्ड उसके लिए जो है सिंबल जो है पूरे दुनिया ने जो है लोगों ने जो है एक्सेप्ट किया। ठीक है, जैसे देखो, we cannot show the actual size or shape of features such as houses, roads, railway tracks, trees, etc. in a map. अब देखो हम लोग मैप में घर को, रोड को, रेलवे ट्रैक को और पेड़ पौधों को जो है हम लोग मैप में जो है रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। That's why we use images, colours, alphabets, lines, shadow, sets, etcetera to depict them. इसीलिए इन सारी चीजों को रिप्रेजेंट करने के लिए कई बार हम लोग इमेजेस का यूज कर लेते हैं, कई बार कलर्स का यूज कर लेते हैं। जैसे जो पानी वाली चीजें होती हैं, वाटर वाले चीजों को ब्लू कलर से रिप्रेजेंट करते हैं, हॉस्पिटल्स को अल्फाबेट से रिप्रेजेंट करते हैं, रेलवे लाइंस को जो है इस, अ, मतलब रेलवे ट्रैक्स जो होता है उसको लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, या शैडो वगैरह से जो है हम लोग उसको रिप्रेजेंट जो है करते हैं।
Using this symbols enables us to pack a lot of information about a place. अब इन सारे रिप्रेजेंटेशन से हम लोग बहुत सारी चीज़ों को जो है क्या कर सकते हैं, मैप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं और वहां से इंफॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। They also make it easier to study these features. अब देखो, अगर आपको मैंने बता दिया कि अगर इस तरीके से क्रॉस सिंबल अगर दिखता है रेड कलर का तो ये हॉस्पिटल है, तो आप कहीं भी मैप में देखोगे, किसी भी दुनिया का मैप देखोगे, अगर आप इस तरीके से रेड कलर का क्रॉस दिख जाएगा तो आप समझ जाओगे कि यहाँ पर ये हॉस्पिटल प्रेजेंट है। ठीक है, मान लो मैंने पेट्रोल पंप के लिए इस तरीके से क्रॉस वाला डिजाइन बना दिया कि ये सिंबल को हम पेट्रोल पंप बोलेंगे, तो आप कहीं जा रहे हो, आपकी गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गया, आप मैप में इस तरीके का सिंबल देखोगे तो आप समझ जाओगे कि यहाँ पर क्या है, पेट्रोल पंप है। तो इसको समझना क्या होता है, बहुत ईजी होता है। We use different symbols in a different kind of maps. अब अलग-अलग तरीकों के मैप में जो है हम लोग अलग-अलग तरीके जो है सिंबल्स जो है यूज करते हैं। मैप्स जो होते हैं वो भी अलग-अलग तरीकों के होते हैं। जैसे हमारे इंडिया का मैप एक तो पॉलिटिकल मैप भी होता है जिसमें हम लोग स्टेट्स के बाउंड्रीज को, डिस्ट्रिक्ट के बाउंड्रीज को द-, दर्शाते हैं। फिर एक ज्योग्राफिकल होता है जिसमें हम लोग ज्योग्राफी के बेसिस पर दर्शाते हैं। फिर प्लेन्स एरिया के बेसिस पर। तो मैप्स जो होते हैं वो भी अलग-अलग तरीके के होते हैं और अलग-अलग मैप्स में अलग-अलग सिंबल जो है यूज किया जाता है। ठीक है, चलो अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन है, how were maps made in the days when there was no printing press. ये थोड़ा सा आपको सोच के बताना है कि आप थोड़ा सोच के बताओ कि आज के ज़माने में तो हमारे पास कंप्यूटर है, हमारे पास अच्छे अच्छे प्रिंटर्स हैं जिसको हम लोग बड़े आसानी से क्या कर सकते हैं, मैप्स को या किसी भी चीज़ को प्रिंट आउट जो है बड़े आराम से कर सकते हैं। पहले स्टार्टिंग में लोगों के पास तो नहीं था इस तरीके का प्रिंटिंग प्रेस, तो वहां पर लोग कैसे करते थे इसके बारे में आपको बताना है। तो उस समय के लोग जो होते थे वो खुद हाथ से जो है क्या करते थे, मैप्स को जो है ड्रॉ करते थे। ठीक है, फिर धीरे धीरे टेक्नोलॉजी इंप्रूव हुई, फिर पेपर्स बने, पेपर के बाद उसके बाद प्रिंटिंग प्रेस आए, तो धीरे धीरे जो है डेवलपमेंट जो है होता गया। नहीं तो पहले के लोग जो है हाथ से जो है फ्री हैंड जो है सब चीज को ड्रॉ करते थे। The person who draw a map which is known as cartographer या who is known as cartographer, ये आपसे पूछ सकता है कि the person who draw a map is known as cartographer. जो मैप को ड्रॉ करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कार्टोग्राफर जो है बोलते हैं। Uses standard symbols and scales to depict the various features in the map. This ensures that everyone who reads the map understand exactly what the cartographer wants to show. अब ये कार्टोग्राफर जो होते हैं जब मैप ड्रॉ करते हैं तो ये स्टैंडर्ड सिंबल्स को यूज करते हैं और ऐसा सिंबल यूज करते हैं जिससे लोग बड़े आसानी से क्या कर सकें, उसको समझ सकें और आराम से, अ, अ, इंफॉर्मेशन वहां से गेन कर सकें। So, standardization of the symbols ensure uniformity in the interpreting the maps, especially when the maps are printed in such large numbers. Many of these symbols have been conventionally used are easily to recognize by people. Example would include symbol of natural and man-made landmarks. The constant attempt is to simplify the symbols used to the common people can easily recognize and understand them. हमेशा से जो कार्टोग्राफर होते थे उनकी यही कोशिश होती थी कि मैप्स में हम लोग ऐसे सिंबल्स को यूज कर सकें या ऐसे सिंबल्स यूज करें जो लोगों को समझना बहुत आसान हो। अगर मैं बहुत एक कॉम्प्लेक्स अगर मैं क्या करता हूँ कोई सिंबल बना देता हूँ जिसको लोग समझ नहीं पा रहे हैं तो कोई मतलब नहीं है ऐसे मैप्स का।
ठीक है, तो हमेशा से कार्टोग्राफर यही कोशिश करते हैं कि हम सिंबल्स जो यूज़ करें मैप में वो इजी हो, जिसको लोग देखकर इमेजिन करके समझ जाए कि हाँ इस मैप में ये जो डिज़ाइन जो बना हुआ है ये इसका है, कि रोड का है, कि तालाब का है, कि रिवर का है, कि टेम्पल का है, किसका है करके वो स्टैंडर्ड जो है यूज़ करते हैं। अब देखते हैं कन्वेंशनल सिंबल्स। कन्वेंशनल मतलब पुराने जमाने से जो यूज़ करते हुए आ रहे हैं वो सिंबल्स के बारे में हम लोग देखते हैं। We know that maps show different parts of the world and their features on a small sheet of paper. आपको मालूम है कि मैप जो होता है छोटा सा होता है, लेकिन छोटे से मैप में जो है बहुत सारा इंफॉर्मेशन, बहुत लार्ज एरिया का इंफॉर्मेशन जो है वहां पर जो है रहता है। ठीक है, जैसे अगर आप वर्ल्ड मैप को देखोगे तो वर्ल्ड मैप, वर्ल्ड कितना बड़ा है, बहुत बड़ा है, लेकिन मैप जब देखोगे तो बहुत छोटा दिखता है, तो उसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है रहती है। So everything is reduced in size and shown in two dimension, two dimension flat. अब देखो जो भी होता है मैप जो होता है वो हमारा टू डायमेंशनल होता है। टू डायमेंशनल मतलब जिसमें लेंथ और ब्रेड्थ होता है। जैसे आपके मोबाइल में जो दिख रहा है अभी आपका टू डायमेंशनल है, एक हॉरिजॉन्टल में इस तरीके से डिस्टेंस है और एक तरीके से एक वर्टिकल में है। तो एक डिस्टेंस एक्स एक्सिस हुआ, एक डिस्टेंस वाई एक्सिस हुआ, इसको बोलते हैं टू डी बोलते हैं। एक होता है थ्री डी, ठीक है, जैसे आप मूवी वगैरह देखते होगे तो थ्री डी भी होता है। तो जो मैप्स जो होते हैं वो फ्लैट होते हैं, पेपर में प्रेजेंट किए जाते हैं और पेपर जो होता है वो टू डायमेंशनल होता है। There is not, uh, there is not enough space on this flat surface to show all the physical details of the part of the world. अब एक फ्लैट पेपर में पूरी दुनिया के सारे इंफॉर्मेशन को, हिमालय को या कोई रिवर को या कोई ओशन को रिप्रेजेंट कर पाना बहुत डिफिकल्ट होता है। That's why as we said earlier, some basic symbols are used to represent those details. इसीलिए हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि हम स्टैंडर्ड सिंबल्स जो है क्या करते हैं, इन चीजों को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज करते हैं। These symbols give a lot of information about the physical features of an area in a small space. और ये जो मैप जो होते हैं, एक छोटे से मैप में हम बहुत बड़े एरिया के इंफॉर्मेशन को क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे आप गूगल मैप में जाके अपने गांव को सर्च करना या अपने सिटी को सर्च करना, बहुत छोटे से एरिया में जो है आपको बहुत सारा इंफॉर्मेशन देखने को जो है मिल जाएगा। ठीक है। There is an international agreement that all countries in the world will use the same symbol when the drawing maps. अब देखो पूरी दुनिया के लोगों ने मिलकर ये डिसाइड किया कि हम सब मिलकर एक जैसा सिंबल ही जो है क्या करेंगे, यूज करेंगे। ठीक है, अब जैसे अगर मान लो पूरी दुनिया वाले एक जैसा सिंबल अगर यूज नहीं करेंगे तो क्या दिक्कत होगा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि मान लो हमारे इंडिया में ये जो डिजाइन बना हुआ है ये हॉस्पिटल का है, ठीक है, यही चीज मान लो हम चले गए अमेरिका, तो अमेरिका में इस डिजाइन का मतलब है पेट्रोल पंप। ठीक है, अब मान लो किसी की तबीयत खराब हो गई और हमें इंडिया में आदत है कि ये वाला सिंबल देखकर हॉस्पिटल देखने का, और वहां पर हम पहली बार घूमने गए और हमें ये वाला सिंबल दिखा, हमारे दोस्त की तबीयत खराब हो गई है, तो हम क्या सोचेंगे, अरे हमारे इंडिया में तो ये वाला सिंबल हॉस्पिटल को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ भी इस तरीके का डिजाइन दिख रहा है, तो ये भी तो हॉस्पिटल ही होगा करके उसको जिसका तबीयत खराब उसको लेके यहाँ चले जाएंगे, फिर पता चला कि ये तो हॉस्पिटल नहीं है भाई, ये तो पेट्रोल पंप है। उसी तरीके से और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। ठीक है, स्कूल, स्कूल का हो सकता है कि हमने जो इंडिया में स्कूल का जो सिंबल पढ़ा है वो यूएसए में जो है क्या हो सकता है, किसी, अ, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का हो सकता है। तो इस तरीके से डिफिकल्टीज जो है होती है। तो जै-, जैसे लैंग्वेज बैरियर होता है ना, हमारे इंडिया में हिंदी बोलते हैं, चाइना में मैंडरिन बोलते हैं, पाकिस्तान में पंजाबी बोलते हैं, आप रशिया चले जाओगे तो रशियन लैंग्वेज बोलते हैं। तो हर कंट्री का अपना अपना एक लैंग्वेज होता है, लेकिन एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है जो पूरी दुनिया के लोग समझते हैं, वो क्या है, इंग्लिश। तो उसी तरीके से हर कंट्री अपना अलग अलग सिंबल ना यूज कर ले, जिसके कारण से कंफ्यूजन ना हो करके हमने पूरे इंटरनेशनल लोगों ने मिलकर जो है एक एक सिंबल जो है हर चीज के लिए जो है डिसाइड किया है, ठीक है। The advantage of having a standard symbol that is used worldwide is that a person can study a map with the help of these symbols even he or she doesn't know the language of the particular country. ठीक है, अब जैसे मान लो आप जापान घूमने चले गए और आपको जापानीज लैंग्वेज तो नहीं आता है, लेकिन आपको हॉस्पिटल जाना है या स्कूल जाना है, तो आपको सिंबल्स तो मालूम है कि ये वाला सिंबल दिखेगा तो क्या होगा, हॉस्पिटल होगा, ये वाला सिंबल दिखेगा तो रोड होगा, ये वाला सिंबल दिखेगा तो टेम्पल होगा करके। तो जो आदमी को लैंग्वेज नहीं आता है वो भी क्या कर सकता है, सिंबल्स को देखकर आइडेंटिफाई कर सकता है और अपना काम जो है चला सकता है, ठीक है। Some of this standard international symbols are shown in figure 1.4। अब देखो आपको इंटरनेशनल लेवल पर किस तरीके के फिगर्स यूज किए जाते हैं यहां पर आपको दिया हुआ है, ठीक। <clears throat> देखो अगर रेलवे लाइन है, अगर आपको कहीं पर इस तरीके का डिजाइन दिख रहा है तो इस तरीके का डिजाइन किसके लिए होगा, ये आपका रेलवे लाइन के लिए होगा, ठीक है। फिर उसके बाद जो है यहां पर देखो ब्रॉड गेज और मीटर गेज, अगर इस तरीके का डिजाइन दिखेगा तो वो रेलवे ट्रैक जो चौड़ा रेलवे ट्रैक है ये आपको पता होगा, ठीक है। फिर इस तरीके का आरएस लिखा होगा, इसका मतलब क्या है, यहां पर आपका रेलवे स्टेशन है, ठीक है। अब उसके बाद देखो अगर इस तरीके से दो पैरेलल लाइंस दिख रहे हैं कंटिन्यूअसली तो वो रोड्स का है, फिर ये पेव्ड है, ये अनपेव्ड है, इस तरीके से अलग अलग सिंबल्स होते हैं। फिर बाउंड्री जो होता है इंटरनेशनल बाउंड्री को इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, एक फिर डॉट फिर ये फिर ये इंटरनेशनल बाउंड्री। फिर स्टेट बाउंड्री को थोड़ा छोटा छोटा इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं और डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्री को इस तरीके से डॉटेड से जो है रिप्रेजेंट जो है हम लोग करते हैं पूरे इंटरनेशनल में, ठीक है। उसके बाद जो रिवर है, रिवर को हम लोग ये वाले सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, वेल को इस तरीके से डॉट सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं, पॉन्ड को इस तरीके से करते हैं, कैनल जो होता है इसको इस तरीके से करते हैं, जो ब्रिज होता है ब्रिज को हम इस तरीके से जो है यूज जो है करते हैं, ये ब्रिज है हमारा करके, ठीक है। उसके बाद टेम्पल को इस तरीके से यूज करते हैं, चर्च को जो है हम लोग इस तरीके से यूज करते हैं, मॉस्क जो होता है, मस्जिद जो होता है इसको इस तरीके से यूज करते हैं, पोस्ट ऑफिस के लिए हम लोग पीओ यूज करते हैं, पोस्ट एंड टेलीग्राफ ऑफिस के लिए पीटीओ यूज करते हैं, पुलिस स्टेशन के लिए पीएस यूज करते हैं, हैबिटेशन, हैबिटेशन मतलब जहां पर लोग रहते हैं उसके लिए इस तरीके का डिजाइन होता है। उसके बाद सेमेंट्री जहां पर मुर्दे होते हैं यहां पर इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, ट्री ग्रास, इस तरीके से जो है इंटरनेशनल, ये कुछ ही हैं, बाकी और भी बहुत सारे इंटरनेशनल जो है क्या है सिंबल्स जो है यूज जो है होते हैं, ठीक है। अब देखो आपको एक प्रोजेक्ट वर्क क्या दिया है, draw a map of everything you see in your village और neighbouring neighbourhood using the symbols given in figure 1.4। आप एक बार ट्राई करना, एक ब्लैंक पेज लेना और अपने गांव में जो जो चीज आप देखते हो, तालाब, मंदिर, रोड, उसको ड्रॉ करने की कोशिश करना, इससे आपकी क्रिएटिविटी जो है क्या होगी, बढ़ेगी, ठीक है। और इन्हीं सिंबल्स को यूज करना, जो इंटरनेशनल सिंबल्स है ना, उसी इंटरनेशनल सिंबल्स को जो है आप क्या करोगे, यूज करोगे और उसको ड्रॉ करने की कोशिश करोगे।
ठीक है, चलो अब देखते हैं हम लोग टाइप्स ऑफ मैप्स। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि मैप जो होता है वो टू डायमेंशनल होता है, लेकिन एक ही टाइप का मैप हो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। ठीक है, हमारे पास अलग-अलग टाइप्स के मैप होते हैं। जैसे एक पॉलिटिकल मैप होता है। पॉलिटिकल मैप में हम लोग बेसिकली बाउंड्रीज पे फोकस करते हैं कि कौन से गांव की बाउंड्री कितनी है, कौन से शहर की बाउंड्री कितनी है, कौन सी स्टेट की बाउंड्री कितनी है, किसी कंट्री की बाउंड्री कितनी है। जैसे हमारा जो इंडिया है इसको सात कंट्रीज जो है क्या करते हैं, बॉर्डरिंग कंट्रीज जो होती हैं वो टच करती हैं। तो पॉलिटिकल मैप में बॉर्डर पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। जबकि जो फिजिकल मैप होता है, फिजिकल मैप में हम लोग ओशन हो गया, प्लेट्यू हो गया, प्लेन्स हो गया, या और कुछ अर्थ के कुछ पार्ट्स हो गए, जंगल हो गए, इन सबको जो है हम लोग क्या करते हैं उसमें जो है रिप्रेजेंट जो है करते हैं। <clears throat> चलो, types of maps. There are many different kind of maps such as physical map, political map, thematic maps. Maps that show the natural features of the earth, mountain, plateau, plains, river, ocean are called physical maps. देखो मैप्स बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, जैसे कुछ होता है पॉलिटिकल मैप्स होता है, कुछ फिजिकल मैप्स होता है, कुछ थीमेटिक्स होता है। तो वो मैप जो नेचुरल फीचर्स को लोकेट करता है अर्थ का, कि कहां पर अर्थ की हाइट ज्यादा है, माउंटेन्स है, कहां प्लेट्यू है, कहां प्लेन्स है, कहां रिवर है, इस तरीके का जो मैप होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिजिकल मैप बोलते हैं। तो ये आपको दो नंबर का क्वेश्चन पूछ सकता है कि व्हाट इज फिजिकल मैप, तो आप क्या लिखोगे, maps that show the natural features of the earth like mountain, plateau, plains, river etcetera are called physical maps. ठीक, they give information about the physical features of that region of the earth. और फिजिकल मैप जो होता है वो उस एरिया के फिजिकल बाउंड्रीज को या फिजिकल चीजों को जो है बताता है। उसके बाद अगला है map that show the countries, provinces, cities, village and the boundaries between the different countries and provinces are called political map. Boundaries पे ज्यादा फोकस जब करते हैं किसी मैप में तो वो पॉलिटिकल बाउंड्री कहलाता है। Maps that give information about a specific topic such as transportation, temperature, rainfall, forest, industry, population are called thematic maps. अब ये तो पॉलिटिकल में एक जनरल बाउंड्रीज हो गया, फिजिकल में पूरे अर्थ के बारे में होते हैं, लेकिन अगर हमें कुछ एक पर्टिकुलर चीज के बारे में जानना है, ठीक है, जैसे कि पूरा ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी के बारे में जानना है कि हमारे इंडिया में रोड्स कितने हैं, उन रोड्स का मैप अगर जानना है तो उसको थीमेटिक मैप्स बोलते हैं। हमारे इंडिया में हर जगह का टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है अगर वो जानना है, रेनफॉल कैसा होता है, जैसे राजस्थान में रेनफॉल कम होता है, पश्चिम बंगाल हो गया, मेघालय हो गया, वहां पर रेनफॉल ज्यादा होता है, तो अगर रेनफॉल को जानना है या फॉरेस्ट को जानना है, इंडस्ट्री को जानना है, पॉपुलेशन को जानना है, तो कोई एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन जब हमें चाहिए होता है तब हम उसके लिए थीमेटिक मैप्स का जो है यूज जो है करते हैं। ठीक है, आई होप आपको यहाँ तक का वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप कमेंट करके बता सकते हो। जरूर वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।